Hey guys, welcome back to new video. So आज हम बात करने वाले हैं मच्छर हमारे सिर पर मंडराते क्यों रहते और उन लोगों के पास ऐसी कौन सी पावर है कि हम कहीं भी चले जाए लेकिन वो हमें ढूंढ ही लेते हैं। और मच्छरों को कौन कौन सी चीज़ें पसंद है जो हमारे पास होती है और उसे नहीं हटाई तो क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। So let's start this video. सिर पर मंडराने वाले मच्छरों में ज़्यादातर संख्या मादा मच्छरों की ही होती है। वैसे देखा जाए तो मच्छर नाम पुल्लिंग है, लेकिन उसमें ज़्यादातर मादा मच्छर ही पाई जाती है। मादा मच्छर कार्बन डाइऑक्साइड, पसीना, गंध और गर्मी में रुचि रखती है, जो हमारे शरीर से लगातार निकलते रहते हैं। आप लोगों ने एक बात तो नोटिस की ही होगी कि मच्छर ज़्यादातर गर्मी और बारिश के दिनों में ही पाए जाते हैं, क्योंकि उस समय पसीना, गंध, गर्मी, सी ओ टू हमारे शरीर से ज़्यादा मात्रा में निकलते हैं। और हम कहीं भी चले जाए लेकिन मच्छर हमें ढूंढ कैसे लेते हैं। मच्छरों के पास शरीर पर ऐसा एंटीना होता है और उस एंटीने पर एक सेंसर लगा होता है। एक छोटा सा मच्छर, उसके पर एंटीना और उसके पर सेंसर, तो यार ये सेंसर होगा कितना छोटा। ये सेंसर इन चीज़ों का पता लगाते हैं कि पसीने की गंध कहाँ से आ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ है, भोजन का ज़्यादा स्रोत कहाँ है। इसी एक सेंसर की वजह से हम कहीं भी चले जाए लेकिन मच्छर हमारा पीछा करना कभी नहीं छोड़ेंगे। और मच्छर हमारे घने बाल, तेल जैसे सुगंधित पदार्थों से आकर्षित होते हैं। आप लोगों ने नोटिस कर रहा होगा कि जिस सर में ज़्यादा जेल डला हुआ होगा वहीं मच्छर ज़्यादातर मंडराएंगे, क्योंकि जेल में बहुत ही सुगंध और चिकनापन होता है। अब बात आती है कि मच्छर ज़्यादातर हमारे बालों के ऊपर ही क्यों मंडराते रहते हैं। उसका एक कारण तो यही है तेल और जेल, और उसका दूसरा कारण यह है कि हमें जब पसीना आता है तो वो पूरे शरीर से तो सूख जाता है लेकिन बालों से जल्दी नहीं सूखता, इसीलिए मच्छर ज़्यादातर बाल के ऊपर ही मंडराते रहते हैं। और भाई आप लोगों को पता ही है कि मच्छर कितनी बीमारियां फैलाते हैं, डेंगू, मलेरिया और कई सारी। इससे बचने के लिए हम पसीना छोड़ना, तेल डालना तो बंद नहीं कर सकते, लेकिन हम जेल डालना और प्रदूषण फैलाना तो बंद कर ही सकते हैं। अगर हम ये करना बंद नहीं करेंगे तो दुनिया के सबसे खतरनाक जीव का हम शिकार हो सकते हैं। अब आप लोग बोलोगे मच्छर दुनिया का सबसे खतरनाक जीव कैसे हुआ? भाई एक सर्वे के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा मौतें आप ये स्क्रीन पे जो देख रहे हैं ना, ये बिद्दी से मच्छर की वजह से होती है। इसीलिए अपने घर में मच्छरों से प्रोटेक्शन दे ऐसी चीज़ें रखनी ही चाहिए। क्या आपको इस टाइप की facts video देखना पसंद है तो कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक भी कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना, ताकि वो लोग भी ऐसे मज़ेदार video देख सके। और आप भी ऐसे interesting and full deep fact video देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe भी जरूर कर देना। तो अब मिलते हैं न्यू video में।